नमस्कार दोस्तों, मैं राजा रोशन स्वागत करता हूं आप सभी का आपके channel exam favour IQ GK में। मैं आपको बता दूं कि आज के इस वीडियो में lucent GK के निचोड़ का 1000 प्रश्नों के संग्रह का आज चौथा क्लास यानी चौथा दिन है, जो आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न से। रंजीत सिंह और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच 1809 ईस्वी में कौन सी संधि पर हस्ताक्षर हुई थी? सही answer treaty of Amritsar. Amritsar की संधि पर रंजीत सिंह और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच 1809 ईस्वी में संधि पर हस्ताक्षर हुई थी। अगला प्रश्न, सिंध विजय का श्रेय किस ब्रिटिश अधिकारी को जाता है? सही answer Charles Napier. Charles Napier को सिंध विजय का श्रेय जाता है। अगला प्रश्न, वैदिक राजाओं द्वारा अपनी प्रजा से वसूल किए जाने वाले कर या उपहार का नाम क्या है? सही आंसर सेक्रीफाइस, बलि। वैदिक राजाओं द्वारा अपनी प्रजा से वसूल किए जाने वाले कर या उपहार को बलि के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न, संगम युग का ग्रंथ मणिमेकलै किस धर्म की श्रेष्ठता प्रतिपादित करता है? सही आंसर बुद्धिज्म। संगम युग का ग्रंथ मणिमेकलै बौद्ध धर्म की श्रेष्ठता को प्रतिपादित करता है। अगला प्रश्न, भगवान बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है? सही आंसर गृह त्याग को। भगवान बुद्ध के जीवन में एक घटना हुई थी जिन्होंने 16 साल की उम्र में अपने गृह को त्याग किया था, जिसे बौद्ध में महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न, हैदराबाद नगर का संस्थापक कौन था? सही आंसर मोहम्मद अली कुतुब शाह। मोहम्मद अली कुतुब शाह हैदराबाद नगर का संस्थापक था। अगला प्रश्न, चांद बीबी का विवाह किस राज्य के किस सुल्तान के साथ हुआ था? सही answer Ali Adil Shah of Bijapur. Bijapur के अली आदिल शाह से चांद बीबी का विवाह हुआ था। अगला प्रश्न, सुप्रसिद्ध कृति तबकात ए अकबरी की रचना किसने की थी? सही आंसर ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद। ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद के द्वारा सुप्रसिद्ध कृति तबकात ए अकबरी की रचना हुई थी। अगला प्रश्न, सामवेद को गाने वाले विशेषज्ञ को क्या कहते हैं? सही आंसर उद्दाता। सामवेद को गाने वाले विशेषज्ञ को उद्दाता कहते हैं।
अगला प्रश्न, जैन साहित्य को किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर, आगम। जैन साहित्य को आगम के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न, अधिकांश विद्वानों के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माता कौन थे? सही आंसर, द्रविड़। विद्वानों के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माता द्रविड़ थे। अगला प्रश्न, याज्ञवल्क्य स्मृति टीका किसने लिखी है? सही आंसर, विज्ञानेश्वर। विज्ञानेश्वर के द्वारा याज्ञवल्क्य स्मृति टीका लिखी गई है। अगला प्रश्न, कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? सही आंसर, जैनुल अवादीन को। जैनुल आबादीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता है। अगला प्रश्न, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल और बिहार की दीवानी किस मुगल सम्राट ने प्रदान की थी? सही आंसर, शाह आलम द्वितीय। शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल और बिहार की दीवानी दान में दी थी, यानी प्रदान किया था ईस्ट इंडिया कंपनी को। अगला प्रश्न, गौतम बुद्ध के जन्म के समय पाटलिपुत्र का सम्राट कौन था? सही आंसर, बिंबिसार। बिंबिसार गौतम बुद्ध के जन्म के समय पाटलिपुत्र का सम्राट था। अगला प्रश्न, चंदावर का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? सही आंसर, मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच। चंदावर का युद्ध मोहम्मद गौरी तथा जयचंद के बीच हुआ था। अगला प्रश्न, परमार वंश की राजधानी कहाँ थी? सही आंसर, धारा नगरी। अगला प्रश्न, सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहां के शासक कौन था? सही आंसर, भीम प्रथम। भीम प्रथम सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहां का शासक था। अगला प्रश्न, फुतूह उस सलातीन की रचना किसने तथा कब की थी? सही आंसर, अब्दुल मलिक इसामी 1350 ईस्वी में। अगला प्रश्न, हाल ने गाथा सप्तशती नामक ग्रंथ की रचना किस भाषा में की? सही आंसर, प्राकृत। प्राकृत भाषा में हाल ने गाथा सप्तशती सप्तशती नामक ग्रंथ की रचना की। अगला प्रश्न, कौन सा शासक प्रत्येक पांचवें बरस प्रयाग में धार्मिक सम्मेलन किया करता था? सही आंसर, हर्षवर्धन। हर्षवर्धन प्रत्येक पांचवें वर्ष प्रयागराज में धार्मिक सम्मेलन किया करता था। अगला प्रश्न, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित है? सही आंसर, नागर स्टाइल। नागर शैली में भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर निर्मित हैं। अगला प्रश्न, संगम युगीन ग्रंथ तोलकाप्पियम किस विषय से संबंधित है? सही answer, from grammar and poetry. Sangam युगीन ग्रंथ तोलकाप्पियम व्याकरण और काव्य से संबंधित है। अगला प्रश्न, सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल किस राज्य में स्थित है? सही आंसर, मध्य प्रदेश में।
सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न, महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश राष्ट्रीय चेतना लाने के लिए किसने किया था? सही आंसर बाल गंगाधर तिलक द्वारा। अगला प्रश्न, सर्व कर किस पर लगाया जाता था? सही आंसर ऑन इरिगेशन, सर्व कर सिंचाई पर लगाया जाता था। अगला प्रश्न, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? मखिल गोशाल। मखिल गोशाल आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे। अगला प्रश्न, अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? सही आंसर दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ने अंग्रेजों के शासन में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। अगला प्रश्न, रॉलेट एक्ट भारत में कब लागू किया गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट है। सही आंसर 26 जनवरी 1919 ईस्वी को। 26 जनवरी 1919 ईस्वी को भारत में रोलेट एक्ट कानून पास किया गया था। इससे संबंधित आपसे कुछ और चीजें पूछ सकती है, जैसे कि रोलेट एक्ट किसके अनुशंसा पर आई थी, तो उनका नाम है सिडनी रोलेट। इन्हीं की अनुशंसा पर रोलेट एक्ट आई थी। और जब रोलेट एक्ट भारत में पास हुआ था तो उस समय के वायसराय, उस समय के वायसराय चेम्सफोर्ड थे। इन्हीं के समय में 13 अप्रैल 1919 ईस्वी में जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। अगला प्रश्न, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ है? सही आंसर संतावन इस पूर्व ईस्वी से। विक्रम संवत संतावन पूर्व ईस्वी से आरंभ हुआ है। विक्रम संवत सम्राट विक्रमादित्य के द्वारा शुरू किया गया था। अगला प्रश्न, सिंधु सभ्यता में खोपड़ी की शल्य चिकित्सा का सुनिश्चित साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? सही आंसर कालीबंगा। कालीबंगा से खोपड़ी की शल्य चिकित्सा का सुनिश्चित साक्ष्य प्राप्त हुआ है। अगला, महात्मा बुद्ध के समय कौशल देश में कौन राज्य करता था? सही आंसर प्रसेनजीत। महात्मा बुद्ध के समय में कौशल देश में प्रसेनजीत का राज्य चलता था। अगला प्रश्न, किस शासक ने वैशाली का परित्याग करके पाटलिपुत्र को मगध राज्य की राजधानी बनाया था? सही आंसर कालाशोक। कालाशोक ने वैशाली का परित्याग करके पाटलिपुत्रा को मगध राज्य की राजधानी बनाया था। अगला प्रश्न, अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है? सही आंसर थर्टीन इंस्क्रिप्शन। अशोक के तेरहवें शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है। अगला प्रश्न, पुष्यमित्र शुंग ने किस शासक की हत्या करके पाटलिपुत्र की गद्दी पर अधिकार किया था? सही आंसर बृहद्रथ। बृहद्रथ की हत्या कर पुष्यमित्र शुंग ने पाटलिपुत्र की गद्दी पर अधिकार किया था। अगला प्रश्न, चालीस गुलामों के दल का विनाश किस सुल्तान ने किया था? सही आंसर बलबन। अगला प्रश्न, दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? सही आंसर इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक था। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध बीबी का मक-, मकबरा किसने किसकी यादगार में बनवाया था? सही आंसर प्रसिद्ध बीबी का मकबरा औरंगजेब ने अपनी बीबी बेगम रबिया दरारी की याद में बनाया था औरंगाबाद में। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध चित्र बाज के चित्रकार कौन थे? सही आंसर उस्ताद मंसूर। उस्ताद मंसूर प्रसिद्ध चित्र बाज के चित्रकार थे। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध ग्रंथ सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती के लेखक कौन हैं? सही आंसर भास्कराचार्य। भास्कराचार्य प्रसिद्ध ग्रंथ सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती के लेखक हैं। अगला प्रश्न, शिशुपाल वध किसकी कृति है? सही आंसर माघ। माघ के द्वारा शिशुपाल वध लिखा गया है। अगला प्रश्न, अकबर का शिक्षक कौन था? सही आंसर मीर अब्दुल लतीफ। मीर अब्दुल लतीफ अकबर का शिक्षक था। वैसे तो अकबर कुछ खास पढ़ा लिखा हुआ था नहीं, लेकिन जो भी इन्हें कुछ जो कुछ सिखा या सिखाया गया वो मीर अब्दुल लतीफ के द्वारा सिखाया गया था। अगला प्रश्न, शाहजहां ने महाकवि राय की पदवी किसको दी थी? सही आंसर पंडित जगन्नाथ। पंडित जगन्नाथ को महाकवि राय की पदवी देने वाला शख्स शाहजहां था। अगला प्रश्न, अकबर के समय बनी पहली महत्वपूर्ण इमारत थी हुमायूं का मकबरा। हुमायूं का टॉम्ब अकबर के समय बनी पहली महत्वपूर्ण इमारत थी। अगला प्रश्न, कौन सा मुगल शासक शाही दरवेश एवं जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था? सही आंसर औरंगजेब। औरंगजेब शाही दरवेश एवं जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था। अगला प्रश्न, अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? सही आंसर बृहद्रथ। बृहद्रथ अंतिम मौर्य सम्राट था। अगला प्रश्न, हर्ष की पराजय किसके हाथों हुई? सही आंसर पुलकेशिन द्वितीय। पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा हर्षवर्धन की पराजय हुई थी। अगला प्रश्न, ललितादित्य किस राज्य का शासक था? सही आंसर कश्मीर। ललितादित्य कश्मीर का शासक था। अगला प्रश्न, हुमायूं नामा किसकी कृति है? सही आंसर गुलबदन बेगम। गुलबदन बेगम के द्वारा हुमायूं नामा लिखी गई थी। अगला प्रश्न, मालिक होते हुए भी खान बने और फिर सुल्तान बने, वे कौन थे? सही आंसर बलबन। बलबन मालिक होते हुए भी खान बने फिर सुल्तान।
पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।